हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इंडेने स्टडी इंडेने स्टडी पर आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग लिए मूल वीडियो सम्मधित इंपोटेंट कोसंस लेकर क्या जाओं जो कि आपके आने वाले एक्जाम UPSI के लिए बहुत ही क्योंकि लाश्ट में मैं आपसे कोसंस भी पूछूंगा और उसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा साथी साथ इस वीडियो की पीडिये डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है वहां से आप इसे प्राप्त भी कर सकते हैं पहला कोसं क्यूंच का मामले में देंड़ का उलेक भारतिय सहीता की किस दारा के अंतरगत है तो किस दारा के अंतरगत है सही आंसर हो जाएगा आपका धारा 3104 के खां में दनको डारेकली याद करने वाले questions हैं जो explanation वाले होंगे बता दूँगा ठीक है फिलाल इनको आप directly याद ही कर सकते हैं भारतिय डंड सहीं था कि धारा 303 निमनिमें से किस से समझत है अब बताओ धारा 303 अगर याद होगी तो तुरंत हैं बता दूगी तो किस समझत है आज इवन कारावास दंड से दंदिड व्यक्ती द्वारा हत्या करने पर दंड से समझत है तो यानि कि ये इस questions का तीसरा options correct राज सरकार पिरतेक जिले में उतने व्यक्तियों को कारपालक magistrate निक्ट कर सकता है जितना उचित समझे इसका उलेक वारतिय दंड पिरकिरिया सहीता कि किस दारा में है तो किस दारा में सही आंसर हो जाएगा आपका धारा 20 में पहला ही options correct next questions कि ग्रिफतारी करते समझे पिरतेक पुलिस अधिकारी का क्या करतब होगा तो ग्रिफतारी करते समझे पिरतेक पुलिस अधिकारी का करतब होगा कि वै अपने नाम की सही दिखने योगवा इसपष्ट पैचान रखेगा जो उसकी पहचान को सहजक करे ग्रिफतारी का ग्यापन तैयार करेगा ग्रिफतार व्यक्ति को यह मौका देगा कि वे अपने रिस्तिदार या मित्र को अपनी ग्रिफतारी की सूचना दे सके तो ये उसके करता भी होंगे चौता ओप्सन्स यहाँ पर आपका बिल्गल क्या होगा सर करेक्ट हो जाएगा Next questions कोई पुलिस अधिकारी वोरेंड के बिना ग्रिफतार किये गए व्यक्ति को 24 घंटे से अधिक अब्दी के लिए अभी रक्षा में निरोदर नहीं रखेगा इसका उल्लेक दंपिरक्रिया की सहीता की किस धारा में है तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा धरा संतावन में क्योंकि 24 घंटे के बीतर जो भी गिर्फतर किया होगा व्यक्ति उसको Magistrate के सामने या समक्ष जो है वो पेस करना होता है तो इसका उल्लेक जो है वो धरा संतावन में है दंपिरक्रिया की दंट पिर किरिये सहेटा का धारा 88, 88 नहीं, 83, 83 किस समझ देत है तो ये फरार व्यक्ति की समपत्ति की कुर्की जो भी व्यक्ति है, फरार व्यक्ति है उसकी जो समपत्ति है, उसकी कुर्की कर लियाईगी सरकार के दोरा तो ये इस समझ देत है, दूसरा OPCiem नेक्स्ट कोसंस आपके सामने बारा वर्स से कम उम्र के बच्चों को उसके माता या पिता या संदक्छक द्वारा कहीं छोड़ देने पर उसे दंड पिरक्रिय सहीता की धारा 317 के तहट दंड हो सकता है तो साथ वर्स का दंड या जुर्वाना भी या दोनों भी हो सकता है तीसरा उप्संस बिल्कुल करेक्ट दंड पिरक्रिय सहीता के किस धारा के तहट लोग अभी योजक नियुक्त करने का उपबंद है तो किस धारा के तहट धारा 24 के तहट निम्लेकित मेंसे कौन जो है वो सही है दंड पिरक्रिय सहीता की दारा का प्रवत होई तो सही आंसर हो जाएगा दंड पिरक्रिय सहीता 1973 निम्लेकित मेंसे कौन सा है तो सही आंसर हो जाएगा आपका 1860 पढ़ाय तकली पढ़ाय मैंने भारतिये साक्च अधिनियम किस वर्सका है साक्च अधिनियम तो ये किस वर्सका है 1872 का है Sir कबका 1872 तीसरा अप्सन करेक्ट नेक्स्ट कोसन देख लीजिए Sir आपके सामने जब किसी व्यक्ती के दुर व्यापार में कोई लोक सेवक या पुलिस अधिकारी सनलिप्त हो तो ऐसे लोक सेवक या पुलिस अधिकारी को भारते डंड सही था कि धारा 73 के तहट क्या दंड दिया जाएगा तो क्या दंड दिया जाएगा आज इवन काराबास का दंड दिया जा सकता है वही या तीसरा options correct next question से आपका कि बरेष्ट पुलिस अधिकारों की सक्ति का उलिक दंड पिर किरिये सही था कि किस दारा में है तो किस दारा में है धारा 36 के अंतर गते सर तीसरा options यहां पर आपका बिल्कुल correct next question ऐसा अपराद जिसके लिए पुलिस विनाव वारेंट की गिरिफतर कर सकेगी उस अपराद को क्या कहते हैं सर तो उस अपराद को हम संगे अपराद की स्रेणी में रखते हैं पहला options correct साथ वर्स से कम आयू का बच्चा दौरा किया गया कोई अपराद नहीं माना जाएगा कोई भी अपराद की गया तो अपराद की स्रेणी में नहीं माना जाएगा यह भारतिय डंड सहीता की किस धारा में समदेता है तो यह धारा 82 में समदेता है दूसरा options correct भारतिय डंड सहीता का समुद्र में 6 तरह दीकार कितने समुद्री मील तक है तो सही answer हो जाएगा आपका 12 समुद्री मील तीसरा options correct भार्ण हाला कि यह questions आपका जोगरफी से भी है 12 डंड सहीता की निम्लिकत में से कौन सी धारा योन अपरास से समन्दित है तो कौन सी धारा योन अपरास से समन्दित है धारा 375 पहले यह options correct मान हानी के लिए दंड का उल्लिक भार्ण डंड सहीता की धारा 500 में उल्लेकत है यह दंड हो सकता है तो यह दंड दो वर्स तक का काराबार या जुर्माना या दोनो तीसरा options बिलकुर correct next question से आपका के हिंदू कानून ग्रंथ दाय भाग किसने लिखा यह questions करवा चुका हूँ जल्दी बताओ तो किसने लिखा तो सही आंसर हो जाएगा आपका जीमूत बाहन ने पहला ही options correct भार्ण सहीता की धारा 120 का निम्लेकत में से किसे समद्द है तो किसे समद्द है तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वे हो जाएगा आप रादिक सड्यंतर की परिवासा से पहला ही options correct भार्ण सहीता की धारा 494 के अनुसार पती या पतनी के जीवन काल में पुना बिवा करने पर कारवास की अधिक्तम अब्दी क्या हो सकती है तो सही आंसर हो जाएगा 7 वर्स 14 options correct चुराई गई संपत्ती च्छेपाने में सायता करने के अपराद में किसी व्यक्ति को भार्ण सहीता की धारा 494 की तहत अधिक्तम धार्ण दिया जा सकता है कितना तो 3 वर्स का धार्ण व्यू एओ आपको दिया जा सकता है भार्ण सहीता की धारा 3014 निमले के तमय से किस समझत है किस समझत है तो सही आंसर हो जाएगा आपका इस्तरी लज्जा भंक करने से समझत दंड पहलाई options correct last questions के भारते दंड सही तकी किस दारा के तहत करेंसी के नोट करेंसी के नोटों के कूट करन कि अपराद मैं दंड का उलेख है तो इस questions का अंसर आप मुझे comment box में बताएंगे तो दोस्तों ये थे आपके 25 मूल विधी के important questions जो कि मैंने आज की जुड़े में आपको complete करवा दिये कल मैं आप लोग लिए सम्मिधान के questions लेकर क्या हूंगा यही रात 9 बजे और आप सभी लोग जानते हैं अनकेडिमी पर में लगातार आप लोग के लिए तयारी करवा रहा हूं ठीक है तो अगर आप अनकेडिमी पर मुझे फॉलो कर लोगे तो आपको बहुत ज़्यादा profit मिलेगा क्योंकि हिंदी के तो लगातार आपको दमाकेदार तयारी वहाँ पर आपको करवाई जा रही है कल आपकी तीन क्लासे सोंगी तीनो क्लास का लिंक में आपको description में प्रोवाइड करवा दूँगा तो एक बर जरूर से check out कर लीजेगा तो दोस्तो फिलाल की वीडियो में सुर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लेस दोस्तो वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि मैं रोजना यसी तरह की वीडियो आप लोग लिए लात रहता हूँ नमस्कार दोस्तो जय हिंद जय भारत